Hello दोस्तों, आप सभी का सुवागत है हमारे चैनल अनम लोडिक में दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बतां गा कि VPN एक्चल में होता क्या है और VPN से हमें क्या फायदा होता है और VPN से हमें क्या नुकसान होता है ये दोनों चीज आज इस वीडियो में cover करूँआ और आपको एक नई चीज भी दिखा हुआ तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अगर मेरे चैनल में नए हो तो सबसे पहले मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए और साथी साथ bell icon का button भी दबा दीजी है ताकि जब भी मैं कोई interesting वीडियो लेकिया हूँ तो सबसे पहले notification आपको मिल जाए तो दोस्तों सबसे पहले तो VPN के बारे में जानने से पहले आपको VPN का फुल फॉर्म जाना बहुत जरूर है विर्च्वल प््राइवेट नेटवर्क यानि के यहां पर एक प्राइवेtsåी का जिकर हो रह रहे है तो मतलब यह होता है कि यह जो चीज है यह हमारी जो प्राइवेसी को है जो प्राइवेट चीज है उसको प्राइवेसी तौर पर रखती है जैसे के फोर एक्जामपल हमारी हमारे देश में जो भी साइट ब्लॉक होती है और उन साइट्स की हमको जरूरत होती है तो हमें क्या के वीपेन हमारी हेल्प करता है कि हम उस साइट को हम यहां पर ओपन कर सकें क्योंकि आपको भी तो पता है हर एक नेटवर्क जो है ISP के तुरू एक दूसरे नेटवर्क से जुड़ावा होता है यानि ISP का मतलब यह होता है दोस्तों जैसे के यहां पर ओर और लगे तो यह सबसे पहले जायेगा कोई बी एक ISP नेटवर्कम ISP network यही होता है दूस्तों के GEO, Waterphone यहाँ पे पहले जाएगा क्योंकि हम एक जो भी network यूज करते हैं वो एक ISP के तुरू connected होता है ठीक है तो जैसे ही यह ISP को जो भी हम request यहाँ पे डालेंगे वो सबसे पहले जाएगा आपके जो भी ISP network है उसके पात जाएगा और वो ISP network यह सर्वर को जो Google network का जो बड़ा सर्वर है वहाँ पे जाएगी जो हम यहाँ पे question करते है फिर उसके बाद वहाँ से उनका answer आता है वो फिर पहले ISP के पास आता है फिर उसका answer फिर हमारे पास आता है इसलिए दोस्तों यहाँ पे देखिए कोई भी government कोई भी देश के government होती है अगर वो चाहती है ISP को बोलके वहाँ पे जो उनका जो भी website है जो उनके देश में नहीं दिखना चाहिए वो website को block कर सकती है आए दिन कभी भी ठीक है लेकिन in future हमें कोई भी चीज की जरूरत हो कोई भी website की हमें जरूरत होती है तो हम VPN के तुरू बड़ी आसनी से उसका access कर सकते है और उन website को वहाँ पे जो देश में जो government अगर block करती है तो उस देश पे हम बड़ी आसनी से उसका access प्राप्त करके यहाँ पे हम use कर सकते है और दूसरा VPN का फाइदा दोस्तों यह होता है के आजकल देखिए दोस्तों के बहुत ज़ादा लोग ऐसे होते हैं के बहुत ज़ादा मतलब ऐसा है के आजकल digital चीज़े हो गई है तो digital चीज़े हो गई है तो आपको तो पता है के पहले चोर घर में घुसकर चोरिया कर देते हैं अब घर बेटे चोरिया कर रहे है ठीक है तो VPN हमें इन सब चीजों से बचाता है VPN क्या हमारी privacy को contain रखता है मतलब के continuous हमारे privacy को बचाता है यहाँ पे क्या होता है कि कोई भी यह कोई भी चीज़ कर सर्च करते हैं हम कहीं पे भी चले जाते हैं ठीक है वहाँ पे हमको फिरी का वाइफाई यूस करने दिया जाता है तो हम यह सूसते कि हम यह फिरी का वाइफाई यूस करें तो हमको बहुत सारे benefit यहाँ पे मिल सकते हैं ठीक है बट ऐसा नहीं होता है कि कोई भी बंदा उस server को connect करके यारी वो बंदा जो मतलब उसको control कर रहा है चाहे वो hacker क्यों ना अगर वो hacker control करेगा तो आपकी जो privacy को भी क्या होता है खत्रा बन सकता है तो VPN हमें उन सब चीजों से बचाता है वो directly क्या करता है ना कोई बीच में ISP को connect करता है वो directly अगर हम VPN use करेगे तो वो directly हम कोई भी देश का जो website वहाँ पे चल रही है उसका access बड़ी आसानी से मंगा सकते है यहाँ पे ISP पूरी तरीके से हट जाता है ठीक है तो यहाँ पे क्या होता है कि आपका जो भी problem है जो भी website आपको use करनी है या जो भी जैसे for example हमारे जो देश में हैं कभी कबार 1080 या 2000 में हमारा दिखता नहीं है लेकिन हम क्या VPN के तरुक connect करके हम 2000 की clarity में HD में हम यहाँ पे क्या है अपने जो YouTube वीडियो से उसको बड़ी आसानी से देख सकते हैं जो के वो USA में दिखता है और इंडिया में for example के तौर पर बता रहा हूँ के USA में full HD यानि 1080 की HD full दिखती है बट यहाँ पे क्या इंडिया में वो नहीं दिखती है तो हम क्या कर सकते हैं VPN के तुरू उसका access करके 1080 की HD quality में भी यहाँ पे हम देख सकते हैं दोस्तो यह तो हो गया और एक और चीज मैं आपको बता दूँ मैंने आपको बता है था कोई interesting चीज यानि के आजकल जो इंडिया में PUBG बैंड हो गया है तो बहुत सारे लोग यह सर्च करने लगे VPN की तुरू हम PUBG किस तरीखे से start कर रहा है तो दोस्तो उसका भी एक VPN आ गया है कि हम PUBG देखे इंडिया में तो बैंड हो गया है बट USA में, कैनेडा में यह सब जगे पे PUBG बहुत ही जादा उदा मचा रहा है यानि कि बहुत जादा चल रहा है तो हम क्या कर सकते हैं VPN की तुरू हम क्या कर सकते हैं उसे कनेक करके हम PUBG को इंडिया में भी खेल सकते हैं तो मतलब इस तरीके के और इसे के हमारी प्राइवेसे भी बनी रहती है तो दोस्तो यह है कि VPN क्या होता है अभी मुझे अच्छी तरह लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा कि VPN एक्चुल में क्या होता है और यहां पर देखे हैं मैं Google Play Store पर भी जाता हूँ तो यहां पर भी लोग बहुत सारा सर्च करते हैं कि VPN for PUBG करके तो यहां पर भी बहुत सारे options आ जाते हैं अब इसमें से मैंने कह सकता हूँ कौन सा VPN सही है वो मुझे भी नहीं पता है बट VPN के बारे में मैं यह चीज़ बता देता हूँ कि VPN अमुक एक है मैंने एक पूरी list तयार करके रखी है ठीक है उस list को मैं description में दे दूँगा वो VPN trustable है यानि कि कुछ-कुछ paid version भी है और कुछ-कुछ ऐसे भी है कि जो आपको free of cause दे सकती है बट उसमें एडवराइजिंग कुछ ज़्यादा आएगी बट आप ऐसा भी है VPN को यूज करके आप अपनी privacy को maintain रख सकते हैं ठीक है तो आप अपनी privacy को maintain रखें ताकि किसी को भी आप जो भी hackers है वो आपको नहीं आपको कोई भी data चुरा सके ठीक है तो मैं तो आपको यही कहता हूँ कि पहले लोग घर में गुसके चुरिया करते हैं अब घर बेटे हैं हमारी जो privacy हैं उसे चुरिया चुरिया कर रहे हैं उसके बाद हम से फिर पैसे की मांग करते हैं वगिरा वगिरा वो बात की बात है लेकिन VPN की तुरू हम अपने जो एकसेस है जो वेबसाइट है हम उसे जो हमें जरूरी वेबसाइट है हमें चाहिए कि यह वेबसाइट हमारे काम में काम आगी क्योंकि इसे VPN का यूज बड़े बड़े वेबसाइट का यूज करके ओफिस वगिरा में वो यूज कर सकते हैं तो दोस्तों यह है वीपेन की सारी कहानी अगर आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को सबसे पहले सब्क्राइब कर लिजे लाइक और शेर जरूर करना चले फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में थांक्स वर वाचिं